हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम 2019 हिंदी का मॉडल पेपर यानी कि जो 2019 में पेपर हुआ था, आज उसका हम यहाँ पर आपको दिखाने वाले हैं। अगर आप 9वीं क्लास से 10वीं क्लास में इस वर्ष 2020 में परीक्षा देंगे तो आप मॉडल पेपर से ज़रूर एक बार देख लीजिए और मॉडल पेपर के अनुसार ही आप तैयारी कीजिए, आप अच्छे नंबर से ज़रूर पास होंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न कुछ इस तरह से पूछा जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2019 हिंदी केवल प्रश्न पत्र, समय जो दिया जाता है 3 घंटे 15 मिनट का और पूर्णांक जो होता है 70 नंबर का। यहाँ पे आइए प्रश्न पे आते हैं। सबसे पहला प्रश्न पूछा जाता है बहुविकल्पी टाइप का नंबर पे आप देख सकते हैं निम्नलिखित कथनों में से कोई एक सही है उसे पहचान कर लिखिए। यानी यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, 1 2 3 4। चारों ऑप्शन में आपको पहचान कर लिखना होगा कि ये कथन इसमें कौन सा सही है, तो उसके आपको 1 नंबर मिलेगा। दूसरा प्रश्न पूछा जाता है, दूसरा नंबर पे आप देख सकते हैं खा नंबर में पूछा गया है निम्नलिखित में किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखिए। यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन करके 1 2 3 4, इंद्रजाल, मेरी यूरोप यात्रा, अर्धनारीश्वर और चौथा दिया है हिमालय की पुकार। यानी यहाँ पर रचना दिया हुआ है लेखक का, यहाँ पर एक लेखक का, यानी चारों में से अगर एक का आ रहा है आपको यहाँ पे लिखना, एक का केवल आपको लिखेंगे तो उसका 1 नंबर आपको मिलेगा। तो आइए अगला देखते हैं। फिर अगला नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, गा नंबर पूछा गया है आजाद शत्रु किस विधा की रचना है, किस विधा की रचना है आपको यहाँ पे लिखेंगे तो 1 नंबर मिलेगा। फिर आपको घ नंबर में एकांकी विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए, यानी किसी एक लेखक एकांकी के विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखेंगे तो आपको 1 नंबर मिलेगा। फिर पांचवें नंबर पे आप देख सकते हैं अड़ा नंबर में पूछा गया है बाण भट्ट की आत्मकथा के लेखक का नामोल्लेख कीजिए, तो इसके लिए आपको 1 नंबर मिलेगा। आइए फिर आगे देख सकते हैं दूसरा प्रश्नोत्तर नंबर 2 में आप देख सकते हैं का में दिया हुआ है कि प्रगतिवादी युग की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। इसकी माने प्रगतिवादी युग की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए, तो 2 नंबर का प्रश्न पूछा गया है, इसकी दो विशेषताएं आपको लिखना है। खा नंबर पर रीतिकाल की प्रमुख दो प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, 2 नंबर के पूछा गया है। गा नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे निम्नलिखित रचनाओं में से किसी एक रचना के रचनाकार का नाम लिखिए। यहाँ पे रचना दिया हुआ है, 4 ऑप्शन दिया है, चारों ऑप्शन में अगर एक खाली रचनाकार का नाम लिखना होगा, जिसके लिए आपको 1 नंबर मिलेंगे। फिर आइए आगे बढ़ते हैं। आगे पूछा गया संदर्भ पूछा जाता है प्रश्न तीसरे नंबर में आप यहाँ पे देख सकते हैं पूछा गया है निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं गद्यांश में दो गद्यांश दिए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं का में ये दिया हुआ है, उसके बाद खा यहाँ पे देख सकते हैं खा, यानी दो दिए जाते हैं जिसमें से आपको एक करना होता है। आप जो भी आपको आ रहा हो वो आप कर सकते हैं।
गद्यांश में कुछ इस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहले नंबर पे प्रश्न पूछा जाता है, पहले नंबर पे यहाँ पे पूछा गया है कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, यानी जो आप संदर्भ गद्यांश आप करना चाहते हैं वो प्रश्न किस पाठ से आया है और उस पाठ के लेखक का क्या नाम है। दूसरा दिया हुआ है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, यानी जो ये रेखा खींची हुई है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो रेखा खींची हुई है, जहाँ तक रेखा खींची गई है, यहाँ तक खींची गई है, उसका आपको अपने भाषा में उसे अर्थ लिखना होगा, जिसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे, यानी 2 2 2, 3 प्रश्न पूछे जाते हैं, तीनों प्रश्न का 2 2 अंक मिलता है। तीसरा प्रश्न पूछा गया है युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसका क्या परिणाम होगा, तो आपको इसका उत्तर लिखना होगा, इसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, इसी तरह से दूसरे देख सकते हैं यहाँ पे भी दिया हुआ है, जैसे मान लिया आपको वो वाला नहीं आ रहा है, ये वाला आ रहा है, 2 ऑप्शन दिए जाते हैं, दोनों ऑप्शन में आप कोई भी एक कर सकते हैं। यहाँ पे भी दिया हुआ है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, मनुष्य के पतन का क्या कारण है। तो आप उसी तरह से ये भी कर सकते हैं, अगर आपको वो नहीं आ रहा है वो ये कर सकते हैं, ये नहीं आ रहा है तो वो कर सकते हैं। 2 दिया जाता है, दोनों में से आप कोई भी एक कर सकते हैं। सेम उसी तरह से पद्यांश में भी 2 पूछा जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं निम्नलिखित पद्यांशों में किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए और उसका काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए, यानी 6 नंबर का आपका प्रश्न पूछा जाता है। 2 दिए जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं का और खा दिया हुआ है, जिसमें से आपको जो आ रहा है का आ रहा है का कर सकते हैं, खा आ रहा है खा खा कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप पद्यांश पूछा गया है, यानी कि ये किस पार्ट से आया हुआ है वो लिखेंगे, आपको 1 नंबर मिलेगा। उसके बाद इसका हिंदी में अनुवाद करना है, इसका आपको ये क्या कवि क्या कहना चाहता है, कवि क्या कहना चाहता है उसका अर्थ लिखना होगा, तो उसके आपको 4 नंबर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है काव्य सौंदर्य, काव्य सौंदर्य लिखेंगे, उसके बाद आपको 1 नंबर मिलेगा, यानी टोटल 6 नंबर आपको मिलेंगे। उसके बाद पांचवें प्रश्न में पूछा जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए और उनकी एक रचना का नाम लिखिए। यहाँ पे आपको 3 लेखक का जीवन परिचय लिखना होगा, दिया जाता है, जिसमें से एक का जीवन परिचय आपको लिखना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दिया हुआ है किसी एक लेखक का। यहाँ पे पहला दिया हुआ है जयशंकर प्रसाद, दूसरा दिया हुआ है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी और तीसरा दिया हुआ है डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, जिसमें से आपको केवल एक का लिखना होगा, जिसके लिए आपको 2 + 1 यानी कि 2 नंबर जीवन परिचय लिखने का मिलेगा और एक रचना, यानी ये तीनों में से आप जिसका लिख रहे हैं उनका एक रचना लिखेंगे तो 1 नंबर मिलेगा, यानी टोटल आपको 3 नंबर मिलेंगे। सेम उसी तरह से ख नंबर में आप देख सकते हैं निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है नंबर 1 सूरदास, नंबर 2 बिहारी लाल, नंबर 3 राम नरेश त्रिपाठी। सेम उसी तरह से 2 नंबर जीवन परिचय और एक रचना लिखना होगा, जिसके लिए टोटल आपको 3 नंबर मिलेंगे।
तो आप जीवन परिचय लेखक का और कवियों का जरूर याद कर लीजिएगा। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे छठे नंबर पर कुछ इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है कि निम्नलिखित संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। यानी आपको ये लिखना होगा संस्कृत, जो संस्कृत दिया हुआ है वाराणसी सुविख्यात प्राचीन, यानी दो दिया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अथवा करके दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है, फिर अथवा करके यहाँ पे दिया हुआ है। तो आपको जो आ रहा है एक करना होगा और ये अब बताना होगा कि ये किस पार्ट से आया हुआ है। उसके बाद एक नंबर मिलेंगे, आपको बताना किस पार्ट से आया, किस पार्ट से आया हुआ है ये बताएंगे तो आपको एक नंबर मिलेगा। इसके बाद आपको ये इसका अनुवाद लिखेंगे अच्छी तरह से तो आपको 3 नंबर मिलेंगे, यानी टोटल आपको 4 नंबर मिलेंगे। सातवें नंबर पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूछा गया है, प्रश्न पूछा जाता है, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। यानी इस पूरे जो आपको पेपर मिलेगा उस प्रश्न में कहीं जो आपने याद किया हो वो ना आया हो, उसके अलावा जो आपने याद किया है उसको आपको यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न श्लोक, तो आपको 2 नंबर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे खा नंबर में आप देख सकते हैं प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं 2 प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। यानी इसमें चार प्रश्न पूछे गए हैं जिसमें से आप केवल 2 का उत्तर देना है, जिसके लिए आपको एक एक नंबर मिलेंगे, यानी टोटल 2 नंबर मिलेंगे। फिर आगे प्रश्न पूछता है 8वें नंबर पे आप देख सकते हैं, हास्य रस अथवा करुण रस की परिभाषा लिखिए और उसका उदाहरण भी दीजिए। यानी इसमें से अथवा किया हुआ है, यानी कि आप हास्य रस अगर याद है हास्य रस से लिख सकते हैं, अथवा लिखा हुआ है करुण रस, या तो यानी इन दोनों में से आपको केवल एक लिखना होगा। क्या लिखना होगा? परिभाषा और उसका उदाहरण, जिसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे। फिर आगे खा नंबर में पूछा गया है रूपक अथवा उपमा अलंकार की परिभाषा और उसका उदाहरण लिखिए। तो इसमें भी आपको केवल रूपक अलंकार और उपमा अलंकार, केवल रूपक अलंकार और उपमा अलंकार में केवल एक का लिखना होगा। क्या लिखना होगा? परिभाषा और उसका उदाहरण, जिसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे। उसी तरह से गा नंबर में रोला और सोठा छंद का लक्षण लिखकर उसका उदाहरण लिखिए। यानी इसमें भी आपको एक का लिखना होगा परिभाषा और उदाहरण, जिसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे। फिर 9वें नंबर में पूछा जाता है निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं 3 के मेल से एक एक शब्द बनाइए। यानी यहाँ पे आपको 6 दिया हुआ है, जिसमें से आपको केवल 3 का करना है, जिसके लिए 1 1 1 यानी 3 का करेंगे तो 3 नंबर आपको मिलेंगे, यानी कि 3 नंबर आपको पूरा मिलेंगे। खा नंबर में आप देख सकते हैं निम्नलिखित किन्हीं 2 प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए। प्रत्यय में यानी 2 का यहाँ पे केवल आपको 2 ही करना है, 6 दिया हुआ है, जिसके लिए आपको टोटल 2 नंबर मिलेंगे।
गा नंबर में दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो के समास विग्रह कीजिए और समास का नाम लिखिए। यहाँ पे टोटल प्रश्न 6-5 दिए हुए हैं, जिसमें से आपको केवल दो का ही समास विग्रह करना है, जिसके लिए आपको टोटल 2 नंबर मिलेंगे। घा नंबर में पूछा जाता है निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रश्न कुछ इस तरह से पूछे जाते हैं, निर्गुण, लखन, काग, नेह, बाती, यानी इसका आपको तत्सम रूप लिखना होगा। पांचों में से केवल आपको दो का ही लिखना होगा, जो टोटल आपको 2 नंबर मिलेंगे। फिर अढ़ाई नंबर में आपको देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो पर्यायवाची, दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए, यानी केवल 5 दिया हुआ जिसमें से केवल आपको दो का लिखना होगा, जिसके लिए आपको टोटल 2 नंबर आपको मिलेंगे। आइए देखते हैं आगे प्रश्न क्या पूछा। प्रश्न संख्या 10वें में पूछा जाता है कि का नंबर में आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि कीजिए और संधि का नाम लिखिए। यहाँ पे टोटल 4 दिए हुए हैं, जिसमें से आपको केवल दो का ही करना है, संधि लिखना है और उसका नाम लिखना है, जिसके लिए आपको टोटल 2 नंबर मिलेंगे। ख में निम्नलिखित शब्दों के रूप पंचमी विभक्ति के बहुवचन में लिखिए, पंचमी विभक्ति में लिखना है। 2 दिए हैं, इसमें से आपको दोनों करना है, जिसके लिए आपको 2 नंबर मिलेंगे। निम्नलिखित में से किसी एक की धातु, लकार, पुरुष अथवा वचन लिखिए, यानी इसमें भी 2 नंबर मिलेंगे। घ नंबर में आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। यहाँ पे 4 दिए हुए हैं, जिसमें से आपको टोटल 2 ही करना है, जिसके लिए आपको टोटल 2 नंबर मिलेंगे। उसके बाद प्रश्न संख्या 11 में निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, जिसके लिए 6 नंबर मिलेंगे आपको। निबंध लिखना है जिसमें से 5 दिए हुए हैं, यानी कि पांचों में से आपको जो अच्छी तरह से आप लिख सकते हैं या आपने याद किया हुआ है, तो आप इन पांचों में से जो अच्छी तरह से लिख सकते हैं उनको अच्छे से लिख दीजिएगा, तो आपको 6 नंबर आपको ज़रूर मिलेंगे। उसके बाद 12वें प्रश्न पूछा जाता है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लिखिए। यहाँ पे आपको केवल एक प्रश्न लिखना होता है। यहाँ पे बहुत सारे दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पेज पर भी दिए रहता है। ये आप अपने स्कूल में पूछ लीजिएगा कि इनमें से कौन सा याद करें सर, तो वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा, क्योंकि ये जिले के हिसाब से लिखना होता है, जिसके लिए आपको 3 नंबर मिलेंगे। तो ये था 2019 हिंदी का मॉडल पेपर, यानी कि जो एग्ज़ाम हुआ था। तो इस हिसाब से आप भी अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। सेम इसी तरह से क्वेश्चन आएंगे, बस क्या होगा क्वेश्चन थोड़े अदला बदली होंगे और पैटर्न जो है सेम होंगे। तो आप ज़रूर से अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा।
इन सभी का उत्तर हमारे इस चैनल पर उपलब्ध हैं। आप हमारे चैनल पर विजिट करके उन सभी प्रश्नों के उत्तर आप जान सकते हैं आसानी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.